नमस्ते, सदावत्सले मातृभूमि, जय हिंद। दोस्तों शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। बढ़ते पहले डिफेंस अपडेट की तरफ। दोस्तों भारत ने अब अपने long range guided rocket system पर काम करना शुरू कर दिया है। दरअसल DRDO के armament research and development establishment ने एक नए प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया है जो कि तीन सौ millimetre L R G R है, जिसके अंतर्गत तीन सौ मिलीमीटर के लॉन्ग रेंज गाइडेड रॉकेट तैयार किए जाएंगे भारतीय सेना के लिए, जो कि अपने साथ डेढ़ सौ यानी कि एक सौ पचास किलोग्राम का वॉरहेड ले जा सकते हैं और इनकी रेंज तीन सौ किलोमीटर होगी। दरअसल आप सब जानते हैं कि चाइना के पास लंबी दूरी के रॉकेट्स हैं। ऐसे में भारत का ये जवाब चाइना के ए थ्री हंड्रेड टाइप जो रॉकेट्स हैं, जिनका इस्तेमाल खुद चाइना की पी एल ए और पाकिस्तान की सेना कर रही है, उनको मुंह तोड़ जवाब देगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों कुछ खबरें सामने आई हैं जो कि ये बता रही हैं कि इंडियन नेवी अब long range land attack cruise missile का परीक्षण करने वाली है अपनी किलो क्लास की पनडुब्बी से। L R L A C M को टॉर्पीडो ट्यूब से लॉन्च किया जाएगा और इसकी रेंज पंद्रह सौ किलोमीटर होगी। और कहा जा रहा है कि इस टेस्ट के बाद भारतीय नौसेना की जो सभी डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन्स हैं उन पर इसे इंटीग्रेट किया जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ जो कि ORCA Program को लेकर आ रही है। दरअसल दोस्तों कुछ रिपोर्ट सामने आई है जिसमें कहा जा रहा है कि भारतीय नौसेना के लिए बन रहे TEDBF carrier borne fighter jet के अलावा तेईस टन के ओमनी रोल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट यानी कि ऑर्का पर भी काम शुरू हो चुका है। एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी ने इसके लिए टाइमलाइन भी फिक्स कर रखी है जो कि दो हज़ार छब्बीस है और इसका प्रोडक्शन यानी कि उत्पादन दो हज़ार तीस से होगा। आपको मैं बता दूं कि ऑर्का की पेशकश इंडियन एयरफोर्स को भी की जा चुकी है और ऑर्का जो फाइटर जेट है वो टेडबीएफ के डिजाइन पर ही आधारित है। कुछ रिपोर्ट सामने ये भी आई हैं जिसमें कहा जा रहा है कि ORCA Program के लिए भारत सरकार फंड करेगी और ये एक ब्रिज का काम करेगी ए एम सी ए और Tejas mark two fighter jet के बीच। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों ड्राई कावेरी इंजन के हाल ही में हुए सफल परीक्षण में जिसमें कि अड़तालीस किलोन्यूटन थ्रस्ट को प्राप्त किया गया था, इसे देखते हुए अब DRDO ने एच ए एल और एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी से बात करनी शुरू कर दी है इस इंजन के आफ्टर बर्नर वेरिएंट को इंटीग्रेट और टेस्टिंग करने के लिए, जिसे कि पुराने तेजस एयरक्राफ्ट पर लगाया जाएगा और टेस्ट किया जाएगा। बाकायदा DRDO इस प्रोग्राम के लिए अपने फंड्स का इस्तेमाल करेगा ताकि इस फुली डेवलप्ड इंजन को तेजस एयरक्राफ्ट के ऑन बोर्ड पर लगाया जा सके और इसे प्रदर्शित किया जा सके। और ये प्रोग्राम दोस्तों भारत के कावेरी इंजन प्रोग्राम को भी एक बड़ा बढ़ावा देगा। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों स्पेनिश फर्म इंद्रा ने पहले लेंजा एन थ्री रडार को P seventeen A stealth frigate पर इंटीग्रेशन करना शुरू कर दिया है, जो कि भारतीय नौसेना के लिए बनाया जा रहा है। आपको मैं बता दूं कि भारत ने इस रडार की मोस्ट एडवांस वर्जन को सिलेक्ट किया है, LANZA-N radar, जो कि नाटो की टैक्टिकल बैलिस्टिक मिसाइल को ट्रैक और डिटेक्ट कर सकता है और इसने हाल ही में इस टेस्ट को भी पास किया है। बता दें कि ये रडार टेक ट्रांसफर प्रोग्राम के तहत भारत में तैयार किया जाएगा, जिसके लिए बाकायदा एक कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ है इंद्रा और टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड के द्वारा दो हज़ार बीस में, जिसमें कि कंपनी तेईस यानी कि तेईस इस तरीके के रडार्स को इंडियन नेवी के शिप में लगाएगी।
बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों सत्तानवे यानी कि सत्तानवे दिनों के बाद भारत वापस आई भारतीय नौसेना की kilo class submarine I N S Sindhu Ratna Mumbai पहुंची है। बताया जा रहा है कि रशिया में इसके अंदर बड़े रिफिट किए गए हैं, जिससे कि इस सबमरीन में मॉडर्नाइज्ड वेपन सिस्टम और सेंसर सूट लगाया गया है, जो कि भारतीय नौसेना की ताकत को और बढ़ा देगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों अमेरिका में आयोजित भारत अमेरिका रक्षा नीति समूह यानी कि डी पी जी की सत्रहवीं बैठक में डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉर्पोरेशन को बढ़ावा देने और महत्वपूर्ण टेक्नोलॉजी को शेयर करने और रिसर्च और डेवलपमेंट को लेकर बातचीत की गई है। दोनों पक्षों ने डी पी जी की इस सत्रहवीं बैठक में प्रमुख रक्षा साझेदारी को शुरू करने और सप्लाई चेन सुरक्षा में सुधार के तरीकों पर विचार विमर्श किया है। दोस्तों डी जी पी भारत के रक्षा मंत्रालय और अमेरिकी रक्षा विभाग के बीच शीर्ष अधिकारी स्तर का तंत्र है। यानी इसके अलावा दोनों पक्ष प्राइवेट और सरकारी दोनों हितधारकों को इनोवेशन इकोसिस्टम का उपयोग करने और डिफेंस स्टार्टअप को बढ़ावा देने और उन्हें प्रोत्साहित करने पर भी सहमत हुए हैं। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों फ्रांस के साफरान ग्रुप ने तिरुवनंतपुरम में अपनी एक यूनिट स्थापित की है, जो कि भारत को एरोस्पेस क्षेत्र में मजबूत करेगी। साफरान लड़ाकू विमानों, रॉकेट और मिसाइलों के लिए महत्वपूर्ण मशीनरी के निर्माण के साथ साथ सैटेलाइट कम्युनिकेशन और सैटेलाइट ट्रैकिंग के क्षेत्र में सेवाएं प्रदान करता है। कहा जा रहा है कि साफरान निकट भविष्य में केरल में अपनी पहली यूनिट को एशिया प्रशांत क्षेत्र में एक अंतरिक्ष परीक्षण केंद्र में बदलने की योजना बना रहा है। इसके अलावा यह भी कहा गया है कि कंपनी ने केरल में ही साफरान स्पेस प्रोडक्ट्स के लिए एक असेंबलिंग ऑब्लिक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट शुरू करने पर भी अपनी रुचि दिखाई है। साफरान का लक्ष्य भारत की अंतरिक्ष एजेंसी इसरो द्वारा आवश्यक उत्पादों का पचास प्रतिशत उत्पादन करना भी है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों जहां आप सबको मालूम है कि सिडनी में जो क्वाड शिखर सम्मेलन होना था वो कैंसिल कर दिया गया है, लेकिन अमेरिका, भारत, ऑस्ट्रेलिया और जापान की जो शक्तिशाली नौसेनाएं हैं वो इस साल ग्यारह से बाईस अगस्त तक देश के पूर्वी तट पर उन्नत मालाबार दो हज़ार तेईस अभ्यास में भाग लेंगी, जिसमें इंटरऑपरेबिलिटी, समुद्री प्रतिरोध का अभ्यास किया जाएगा। और दोस्तों भारत के अपने क्वाड भागीदारों के साथ लॉजिस्टिक समझौते भी हैं। भारतीय नौसेना मालाबार दो हज़ार तेईस में अपने डिस्ट्रॉयर्स पी एट आई और एक पनडुब्बी के साथ भाग लेगी। इस नौसैनिक अभ्यास का जो मेन फोकस है वो पनडुब्बी रोधी युद्ध संचालन होगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों भारतीय नौसेना अपनी पहली स्वदेशी ऑटोनॉमस फास्ट इंटरसेप्टर बोट का पहला समुद्री परीक्षण गोवा से मुंबई के बीच अठारह से बाईस मई के बीच करेगी और इस इंटरसेप्टर बोट को हरी झंडी देकर रवाना किया जाएगा। नौसेना के प्रवक्ता ने कहा कि स्वदेशीकरण, आत्मनिर्भर भारत की भावना को बढ़ावा देते हुए और समुद्री क्षमताओं के लिए अत्याधुनिक तकनीकों का उपयोग करने के उद्देश्य से ऑटोनॉमस फास्ट इंटरसेप्टर बोट समुद्री यातायात में ऑटोनॉमस ऑपरेशन करने में सक्षम है।
बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, जी ट्वेंटी की बैठक से पहले कई तरीके के आतंकी हमले कश्मीर में हो रहे हैं, जिसे देखते हुए जम्मू कश्मीर में खास करके कश्मीर घाटी में सुरक्षा बढ़ा दी गई है। श्रीनगर समेत आसपास के संवेदनशील इलाकों और महत्वपूर्ण प्रतिष्ठानों पर सुरक्षा बल के जवान नजर रख रहे हैं। जमीन से आसमान तक सुरक्षा को पुख्ता करने के बाद अब डल झील में मरीन कमांडो के दस्ते गश्त लगा रहे हैं। इस बीच श्रीनगर में बाईस से चौबीस मई तक जी ट्वेंटी की बैठक होगी। कश्मीर पुलिस जोन के ए डी जी पी ने बताया कि शहर में कमांडो तैनात किए गए हैं और सुरक्षा बलों को भी अलग अलग जगहों पर तैनात किया गया है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, चाइना की गुहार पर भारत ने एक बार फिर से अपनी दरिया दिली दिखाई है। चीनी नागरिकों को बचाने के लिए भारतीय नौसेना ने समुद्र में एक बड़ा ऑपरेशन शुरू किया। जानकारी के मुताबिक दो दिन पहले आप सबको मालूम है कि मछली पकड़ने वाला एक चीनी जहाज लुपेंग युआन you zero two eight Hind महासागर में डूब गया था। इस जहाज में उनतालीस लोग सवार थे। चीन ने काफी प्रयास किए लेकिन वो अपने नागरिकों को खोज नहीं पाया, जिसके तुरंत बाद भारतीय नौसेना से उसने मदद की मांग की। चीन के आग्रह पर भारत ने त्वरित मानवीय कार्रवाई करते हुए अपने पी एट विमान को तैनात किया। जानकारी के मुताबिक हिंद महासागर में डूबे जहाज के चालक दल में चीन, इंडोनेशिया और फिलीपींस के नागरिक शामिल थे। रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन के दो लोगों का शव मिल चुका है। दोस्तों, रशिया ईरान के बीच जल्द ही रेल के माध्यम से व्यापार शुरू हो सकता है। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन और उनके ईरानी समकक्ष इब्राहिम रईसी ने एक वीडियो लिंक के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन कॉरिडोर के हिस्से के रूप में ईरानी रेलवे लाइन के वित्त पोषण और निर्माण के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए। रश्त अस्तारा रेलवे को एक महत्वपूर्ण व्यापारिक मार्ग के रूप में देखा जा रहा है। इस व्यापारिक मार्ग का उद्देश्य भारत, ईरान, रूस, अजरबैजान और अन्य देशों को रेलवे और समुद्र के माध्यम से जोड़ना है। पूरी तरह से तैयार हो जाने के बाद ये रास्ता एक प्रमुख वैश्विक मार्ग के रूप में स्वेज नहर को टक्कर दे सकता है। इस समझौते पर हस्ताक्षर करते हुए रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि ये कॉरिडोर वैश्विक यातायात प्रभाव में काफी विविधता लाने में मदद करेगा। साथ ही उन्होंने कहा कि कैस्पियन सागर तट के साथ एक सौ बासठ किलोमीटर रेलवे बाल्टिक सागर पर रूसी बंदरगाहों को हिंद महासागर और खाड़ी में ईरानी बंदरगाहों से जोड़ने में मदद करेगा। दरअसल दोस्तों, रशिया और ईरान दोनों पर अमेरिका ने प्रतिबंध लगा रखे हैं और यानी पश्चिमी देशों ने भी इन पर प्रतिबंध ठोके हुए हैं, जिससे उनका व्यापार प्रभावित हो रहा है। और इस तरीके के नए कॉरिडोर बन जाने से एक कड़ी टक्कर रशिया और ईरान दे पाएंगे और इसका फायदा सीधा भारत को होगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान को पाकिस्तानी सेना ने एक नया ऑफर दिया है। सेना अब प्रदर्शनकारियों के खिलाफ आर्मी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करने का ऐलान कर चुकी है। हालांकि दोस्तों, पाकिस्तानी सेना प्रमुख असीम मुनीर ने इमरान खान को एक नई पेशकश की है। पाकिस्तानी आर्मी ने इमरान खान को पाकिस्तान छोड़ देने का ऑफर दिया है और कहा कि अगर ऐसा नहीं करेंगे तो आर्मी एक्ट का सामना करने के लिए तैयार रहें। इमरान खान को दुबई और लंदन जाने का ऑफर आर्मी की तरफ से दिया जा चुका है। पाकिस्तान की आर्मी ने कहा कि अगर इमरान खान पाकिस्तान को छोड़ देते हैं तो उन पर किसी भी तरीके का केस आर्मी दर्ज नहीं करेगी। लेकिन खबरें तो यार है कि इमरान खान ने इस ऑफर को मानने से इनकार कर दिया है। उन्होंने पाकिस्तान की सेना को दो टूक जवाब देते हुए कहा कि कुछ भी हो जाए पाकिस्तान नहीं छोड़ूंगा। पाकिस्तानी army chief general Asim Munir ने इमरान खान के सपोर्टरों को खुलेआम धमकी भी दे दी थी कि अगर दोबारा से नौ मई वाली हरकत दोहराई गई तो हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। दोस्तों, ये जो आर्मी एक्ट है उसके तहत गिरफ्तार किए गए दोषियों को गंभीर सजा दी जा सकती है, जिसमें कि उम्र कैद से लेकर मौत तक की सजा दी जा सकती है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ जो कि चंद्रयान थ्री को लेकर आ रही है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने चंद्रयान थ्री मिशन के लिए पेलोड की अंतिम असेंबली शुरू कर दी है। पूरी तैयारी के साथ इसरो जुलाई के मध्य तक मिशन लॉन्च करने की योजना बना रहा है। यह भारत के महत्वाकांक्षी अंतरिक्ष अन्वेषण कार्यक्रम में एक महत्वपूर्ण कदम है और लूनर एक्सप्लोरेशन के लिए देश की प्रतिबद्धता को भी रेखांकित करता है। चंद्रयान दो मिशन में, जिसमें कि एक ऑर्बिटर, लैंडर और रोवर शामिल थे, वो सफल भी रहा, लेकिन कुछ गड़बड़ियां थी उसमें। लेकिन चंद्रयान तीन पर अब पूरा ध्यान केंद्रित किया जा चुका है और अब इस नए मिशन में चंद्रमा की सतह पर इसकी सफल लैंडिंग कराई जानी है। बता दें कि जो चंद्रयान तीन की अंतिम असेंबली चल रही है उसमें इंजीनियर्स अब सावधानीपूर्वक उन वैज्ञानिक उपकरणों को एकीकृत कर रहे हैं जिन्हें चंद्र मिशन पर ले जाया जाएगा। इसरो को पूरा भरोसा है कि जुलाई के मध्य तक चंद्रयान तीन को वो लॉन्च कर लेगा। चंद्रयान तीन का उद्देश्य कई वैज्ञानिक उद्देश्यों को पूरा करना है, जिसमें कि चंद्रमा की सतह की संरचना, खनिज विज्ञान, जल बर्फ की उपस्थिति का अध्ययन करना शामिल है। साथ ही उन्नत उपकरणों और सेंसरों को तैनात यहां पर किया जाएगा और इस मिशन से महत्वपूर्ण डेटा भी कलेक्ट किया जाएगा। तो फिलहाल ये थे अभी तक के टॉप डिफेंस और स्पेस अपडेट्स। वीडियो के सामने कोई प्रश्न, जवाब है, आपका कोई सवाल है, कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। मिलता हूं वीडियो के साथ, चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।